पहला थिसलोन क्यों अध्याय तीन आइट आठ क्योंकि अब यदि तुम प्रबू में सिर्ध हो तो हम जीवित हैं प्रमेशरोन के लिए सब बातें मिलाकर भलाई ही को उत्पन करता है जो लोग उसे प्रेम रखते हैं और आप बला कैसे असफल हो सकते हैं आप असफल नहीं हो सकतें किसी वी तरें असफल नहीं होंगे कलीसिया वास्तम में इस बात को पता कर सकती है यदि आप मसी में अपनी स्थान को पा सकते हैं तो ये सारी अन्य चीजें बस एक छाया की तरह दुंदली पर जाएंगी हर एक जन जो परमेशर के पास आता है यह सच है उसके पास चाया और परलोबन और डर और इसी तरह से अन्य चीजें होनी ही है लेकिन बस उसके विशे में बहुत अदीक दूखित नहीं होना है कुछ समय के लिए जरासी तकलीफ सहना क्या है यह जानते हुए के परमेशर की महमा अंतिम दिनों में प्रगठ हो जाएगी जब येशु आएगा जब हम उसके समान बन जाएंगे वह बस सब कुछ एक साथ काम कर रहा है क्या आप जानते हैं? हो सकता है यदि आप बिमार हो या आपके साथ कुछ घटित हो तो परमेशर को आपको अपने थोड़ा नजदीक लाने के लिए ऐसा करना पड़ता है